तीसरा selection based problem, selection based problem में क्या होता है कि कोई भी selection basically बताया जाता है कि हमने 10 में से 5 को चुना या एक सहर से दूसरे सहर कार जा रही है, कार में 3 कार है और उसमें 8 बंदों को बाटना है, तो 8 बंदों को कैसे select करेंगे, कैसे कार में भेजेंगे, 10 डब्बे हैं, 10 डब्बे में 5 बॉ से न, यह selection वाले problem भी हर बार पूछे जाते हैं, हाला कि selection based problem में हमेशा आपको ध्यान रखना है कि आपको समझना पड़ेगा कि यहां select करना क्या है, एक बार वो समझ गए तो concept लग जाएगा, ठीक है, तो selection based problem अलग अलग तरीके से, जैसे यहां पर पूछा है, कार वाला problem, पिर नीचे पूछा था number of square matrix, देखो यह selection based problem matrix पर भी लगा दिये, हो सकता है, तीसरा में एकदम कुछ अलग पर पूछ दे, तो यह selection based problem में हर बार कुछ नया पूछते हैं, शब्द नय होते हैं, बट होता selection है, अगर selection समझ गए, तो तुमको type समझ में आ जाएगा,